अस्सलाम वालेकुम viewers, hope you are doing well. So आज मैं आप लोगों के लिए Trouser का बिल्कुल सिंपल सा डिज़ाइन लेकर आई हूँ। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए सबसे पहले ये मैंने Trouser के साथ का फैब्रिक लिया है। इसकी विड्थ इस तरह से मैंने दो इंच ली है। अब इस पर हमने मार्क करना है। एक साइड पर हम इसके मार्क करेंगे डेढ़ इंच के गैप पर। ये देखें, इस तरह से डेढ़ डेढ़ इंच के गैप पर मार्क करने के बाद यहाँ पर हम लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अब सेम इसी तरह से हमने इसकी दूसरी साइड पर मार्क करना है। यहाँ पर ये मार्क भी हम डेढ़ इंच के गैप पर ही करेंगे। मार्क करने के बाद यहाँ भी हम लाइन ड्रॉ करेंगे। ऐसे देखिए, दोनों साइड पर मैंने लाइन ड्रॉ कर ली है। अब इसके बाद ये मैंने कंट्रास्ट का पिंक कलर का फैब्रिक लिया है। इसकी विड्थ भी मैंने सेम ही रखी है। अब दोनों को हम ऐसे रखकर जहाँ पर मैंने लाइन ड्रॉ की है वहाँ से स्टिच कर लेंगे और दोनों फैब्रिक की लेंथ हम थोड़ी ज़्यादा लेंगे। इस तरह से मैंने दोनों साइड से इसको स्टिच कर लिया है। अब पट्टी को दोनों साइड से स्टिच करने के बाद इसको हम सीधा कर लेंगे। ऐसे बॉल पेन की हेल्प से हमने इसको सीधा करना है। ऐसे सीधा करने के बाद इस पट्टी को हम प्रेस कर लेंगे। यहाँ पर देखें, पट्टी को मैंने प्रेस कर लिया है। अब इस पट्टी में से हम चार चार इंच की पट्टियाँ कट कर लेंगे। ऐसे हमने काफ़ी सारी पट्टियाँ कट करनी हैं। यहाँ पर देखें, मैंने काफ़ी सारी पट्टियों को कट कर लिया है। अब ये मैंने फैब्रिक लिया है, इसके नीचे मैंने बुकरम को पेस्ट कर लिया है। इसकी विड्थ इस तरह से तीन इंच है और लेंथ है इसकी दस इंच। अब इसको हम डबल करके इसके सेंटर में फोल्डिंग लाइन बना लेंगे और एक पट्टी लेंगे। इस पट्टी को हम ऐसे रखेंगे, जो पिंक कलर का फैब्रिक होगा वो हम नीचे की तरफ करेंगे। सेम इसी तरह से हमने सारी पट्टियों को डिस्टेंस छोड़े बगैर ही स्टिच करना है ऐसे। यहाँ पर देखें, मैंने सारी पट्टियों को स्टिच कर लिया है। अब इनको स्टिच करने के बाद एक पट्टी को हम उस साइड पर देखें फोल्ड करके यहाँ से स्टिच करेंगे और जो इसके नीचे पट्टी है इसको हम इस तरफ फोल्ड कर देंगे और जो उसके नीचे पट्टी है उसको दोबारा से हम उस उस साइड पर फोल्ड करेंगे। सेम ऐसे ही हमने एक पट्टी को एक साइड पर फोल्ड करना है और दूसरी पट्टी को हमने दूसरी साइड पर फोल्ड करते जाना है और स्टिच करते जाना है। ये देखें इस तरह से ऐसे मैंने एक साइड से स्टिच कर लिया है। अब सेम इसी तरह से हम इस दूसरी साइड से स्टिच कर लेंगे पट्टियों को फोल्ड करने के बाद ऐसे।
इस तरह से इसको रेडी करने के बाद जो साइड में एक्स्ट्रा पट्टियाँ होंगी उसको हम कट कर देंगे दोनों साइड से। इस तरह से दोनों साइड से कट कर लिया है मैंने। और अब इसके बाद ये मैंने बुकरम ली है। बुकरम को हम बुकरम को मैंने डबल किया हुआ है। बुकरम की डबल करके विड्थ है इसकी दो इंच और लेंथ हम इसकी रखेंगे दस इंच। जो एक्स्ट्रा बुकरम होगी उसको हम कट कर देंगे ऊपर से। अब यहाँ पर एक साइड पर हम लाइन ड्रॉ करेंगे। अब इसके ऊपर हमने मार्क करना है। मार्क हम करेंगे सवा एक एक इंच पर। इस तरह से मार्क करने के बाद हम अपनी बुकरम को कट कर लेंगे। ऐसे देखिए मैंने बुकरम को कट कर लिया है और जो इसके सेंटर का डिस्टेंस है वो है तकरीबन ढाई इंच। और यहाँ पे मैंने फैब्रिक पर पेस्ट करने के बाद इस फैब्रिक को हम बुकरम की तरफ फोल्ड करके स्टिच कर लेंगे। ऐसे ऐसे इसको स्टिच करने के बाद इसको हम डबल करेंगे और इसके सेंटर में फोल्डिंग लाइन बना लेंगे। अब यहाँ पर देखेंगे मैंने अपना Trouser लिया है। Trouser के ऊपर इसको रखकर पहले हम सेंटर से स्टिच करेंगे और अब हम यहाँ साइड से बुकरम के साथ साथ से स्टिच कर लेंगे। अब जैसे इसको मैंने एक साइड से स्टिच किया है सेम इसी तरह से हम यहाँ दूसरी साइड से भी स्टिच कर लेंगे। ऐसे ये देखें दोनों साइड से स्टिच करने के बाद जो सेंटर में ये फैब्रिक होगा उसको हम कट कर देंगे। अब दोनों कॉर्नर्स में कट लगाने के बाद बुकरम को रॉन्ग साइड पर फोल्ड करके इस तरह से अपने पाइचे को प्रेस करेंगे। ये देखें यहाँ पर देखिए मैंने प्रेस कर लिया है। अब इस बॉक्स के अंदर ये जो मैंने पट्टी रेडी की थी डिज़ाइनिंग वाली, इस बॉक्स के अंदर इसको पहले रखने के बाद सेट करेंगे और सेट करने के बाद यहाँ से स्टिच करना स्टार्ट करेंगे। यहाँ से इस तरह से हमने इसको स्टिच करना है। ऐसे देखिए मैंने इसको स्टिच कर लिया है। अब इसको स्टिच करने के बाद पाइचे के साथ का, सॉरी Trouser के साथ का ये मैंने फैब्रिक लिया है डेढ़ इंच चौड़ा। इसको हम यहाँ पर रखकर स्टिच करेंगे पाइचे पर।
इसको स्टिच करने के बाद यहाँ सेंटर से हम फैब्रिक को कट करेंगे। और अब ये देखें हम इस फैब्रिक को ऐसे रॉन्ग साइड पर फोल्ड करेंगे। यहाँ से हमने इस पट्टी को ऐसे फोल्ड करना है। ऐसे फोल्ड करने के बाद दोनों साइड से फोल्ड करेंगे और फिर नीचे से हम इसको हैंड स्टिच कर लेंगे। और ये लास्ट में देखिए मेरे Trouser का डिज़ाइन बिल्कुल रेडी हो चुका है। देखिए बिल्कुल सिंपल सा रेडी हुआ है।
तो आपको कैसा लगा ये मेरा
बिल्कुल सिंपल सा डिज़ाइन। अगर अच्छा लगा हो तो मेरी वीडियो को लाइक कर दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.